मुझाइब नियूज़ में 24 नियूज़ में मुझाइब नियूज़ में आपको खुशामदेद कहता है और मुझे बाराल खुशी है कि आज एक तबील अरसे बाद हमारे शहर किराची के मुन्तखब मेर मेरे रूबरू है मुझे इनकी मस्ज़ूफियात का इल्म था मैंने कहा कि इनकी डेलीस पर हादरी देदू लेकि इनकी अचाना कहीं बारिश ना हो जाए कहीं रास्ते में ना फज़ जाओं और डियस नजी ना पहुंच सके बहुत सारे मसायल आपके होंगे और बिलाँकर ये भी किराची के ट्रैफिक को फेस करते हो गए मुझे नहीं पता है इनकी लिए साइरन की कितने बज़े और कितनी जगह रुकावट हुई ही लेकिन मेरा कहाल है ये तमाम रूर्ट रेगोलेशन को फालो करते हुए मेर वसीम अगदर भाइ हमारे साथ हैं वसीम अगदर भाइका इतवी का इत्तवील पुलिकल केरियर है MQM की साथ एक पूरी तारीख है इनकी फिर मेरे खायल में पाकिस्तान की सियासी तारीख में अगर शायद दूर और जगा भी हुआ हो के जेल से मेर मनतखब हुए फिर जेली से हल्फ उठाने आए और लोगों का ये ख्याल था और इन्होंने कहा भी था कि मुझे लादो ताके मैं यहीं से बैटकर अपने किराची के इंतरामात को देखूँ सौ दिन में इन्होंने अभी फिलाल बिड़ा उठाया है कि किराची का चेहरा मैं दुरूस करने की कुछ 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 करूँगा आच तालिस समा दिन है और मैं नहीं क्याता कि आज मेर किराची आए तो इन से आके तमाम किराची का जो मलब़ जो आट आट साल से है वो उन वेलकम करते हैं फिर भी वसीम भाई उन तालिस मकदमात थे पहले उसकी ख्याल था आपके मैं छुटके बाहरा भी आऊंगा इस केमजी विल्डिंग में बैटूंगा या नहीं बड़े-बड़े सख मकदमात बारा मैं को आपने आगे लगाई गारिया जलाई असला निकला पता नहीं क्या क्या कर दिया आपने पता नहीं जी बस मुझे तो हसी आती है और कुछ नहीं यह बेचारे लोग जो अपने अपना अपनी एनरजी अपना एफर्स टाइम वेस्ट कर रहे हैं इन कामों में पैसा भी लगता होगा बिल्कुल यह अगर पॉजिटिव चीजों में काम करें हैं हैं अपनी अनरजी लगाएं मुल की बेथरी के लिए हैं शेहर की बेथरी के लिए तो मैं समझता हूँ आवामका फायदा होगा मुझे आपने इंट्रिउस कराया कि जेल से ऐलेक्शन लड़ा और वाहिद आदमी हूं में दुनिया का जिसने जेल से मेर का जीता है और उसके बाद अफसोस खाए है मुझे कि जब ओत ले रहा था ओत लेने के बाद मैंने हकूमत से रिक्वेस्ट की कि मैं काइद आजम मुझे जिना साब के मजार पर जाओंगा तो मुझे मना कर दिया गया रोक दिया गया नहीं जाने दिया गया तो ये एक अजीब सी बात है ये कि काइद शेह का में जनाब मेरे लिए सबसे बड़ी प्राइटी ये थी कि मैं ओत लेने के ब बेखे वे हैं तेकि ने कि वसी माई आपको ये तो इल्म है कि सुरतियाल वो नहीं जब डाक्टर फारू सत्तर भाई ने मेयर का हल फुटाया ना वो सुरतियाल कि मुस्तिफ़ कमाल साथ ने हल फुटाया इस दोरान बहुत सारे बैगिजिस कहरें मलबा पर हुआ पार्टी के हवाले से कहते हैं मिलिटेंसी से मुकदमा बारा मैं मुशरफ का साथ बाकी सब कुछ और मैंने जैसे कहा कि मुस्तिफ़ कमाल और फारू सत्तार या उससे पहले जो नेमत अला खान भी थे वो जब बैठे तो काफी क्लीन चिट उनके पास थी अब आप इन तमाम चीज़ों के नहीं मैं लंडन के हवाले से बात ना करूं पाक सर्दमीन शायद बात के बारे में बात ना करूं लेकिन ये कैसे मुम्किन है कि वसीम अख्तर जो M.P.M. की पूरी डाई हार्ट हार्ट कोर में मुझूद हो इस तमाम बैगेजिस को अलक रहकर बिलकुल पे और कहें के न है और इस मुलक में ये होता रहा है पिशली बहुत सारी मिसाले हैं स्यासी जमातों को सर्टिफिकेट बटे हैं हमारी जमातों को हमारी जमात को सर्टिफिकेट बाटा गया है तो ऐसी बात नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि मैं अपनी जमात जो के M.Q.M. पाकिस्तान है उसको डिफेंड ना करूं, बिल्कुल मैं उस जमात से हूँ, पोलिटिकली एलेक्शन लड़े गए है यह उस प्लेटफॉर्म से, तो ऐसी बात नहीं है कोई, और जो बैगेज बैगेज तो बहुत सारी और जमाते हैं जिनके साथ लगा हुआ है, वो तो वहां तो कोई मसला नहीं ह और बैगेज तो लगाया जाता है, दिया जाता है, बैगेज तो डाला जाता है बैगेज तो, हमारे मुलक में एविडिन्स तो क्रियेट किये जाते हैं ने लेकिन मसला तो है ना, मसला उसल जवाब थे, तो एक एक जमात थी, एक कायद था, पूरी M.K.M. की गिरिफ्ट मुलक थी, बारहाल एक तक्सीम के लंडन मैटर करता है, उसलवा बाई ठीक है, वो भी मैटर करते हैं, इसलिए वो यानि गहर मामुली बसायल तो हैं, गह मैर समझे जाते हैं और यह और यह बेख्तियार मैर का उदा कब तक वसीम अखतर पास अपर रखेंगे, कई कब इनका पैमाना चलकेगा? देखें, इसमें ऐसी कोई बात नहीं है, के इस्टियारात के हवाले से, बिलकुल माजी में जो मैर रहे हैं, उनके पास टोटल इक्त इस्टियारात महदूत कर दियें बहुत, और यह मेरी नजर में वाइलेशन है, आइन की, कॉंस्टियूशन में वन फॉर्टी आर्टिकल बड़ा क्लियर कहता है, क्या? कि पॉलिटिकल पावर्स, फाइनेशल पावर्स, एड्मिस्टेटिव पावर्स, निश्ली सता की गर् देरे कि ओताक नहीं है, कि मैं देता हूँ या नहीं देता, आइन कहता है, आपको देना है, आइन कहता है, आपको देना है, मैं कराची को देना पड़ेगा. मैं आर्टिकल वन फढ़ लेता हूँ, इच प्रोवेंस शेल बाई लॉव स्टैबलिश अ लोकल गार्मेंट सिस्टम और डिवॉल्व पॉलिटिकल अड्मिस्टेटिव और फाइनचल रिस्पॉंसिबिलिटी एन अथर्टि टू दे अलेक्टिज रेप्सेंटेटिव और लोकल गार्मेंट ये मैं देता हूँ, इसको कम दूँँगा, ये वड़ेरा शाही नहीं चलेगी, ये आईन कहरा है, इनकी गौर्वर्मेंट को आठ साल गुजर गए, आठ साल से तो किराची महरूम है, आठ साल ना गौर्मेंट बनाई, सुप्रीम कोर्ट के और्डर्स पे आपने ऐलेक्शन करवाए, ठीक, लोकल बॉडिस के, तो या कि ये ऐलेक्शन हुआ है, उसमें भी डिलेंग ट्रेक्टिस इतनी के काज़ाज मजार तक नहीं जाने दिया गया, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है अभी भी सुर्टियाल कन्फर्टेशन है और बाराल हम तो यही कहेंगे के सिद्ध हुकूमत बारल पील पार्टी की हुकूमत है, अगर ये तमाज सुप कुछ नहीं करें, तो पीपलिस पार्टी ही वाइद इसकी दिमेंगारे, अगर ये करेगी तो कराची के मेर को अगर मिलेगा, और वो अगर डिलिवर करेगा, उसकी टीम डिलिवर करेगी, तो कराची डिवलफ होगा, आज गवर्ण अफ सिंध पे ये धबा लगावा है आट सालों से, बैट गवर्नेंस, तो जब कराची में हम और हमारी टीम काम करेंगे, हैदराबाद में इसी तरह काम किया अच्छा, अच्छा, आईन खाए अच्छा आईन को आई मान रहा है, पाकिस्तान में कौन मानता है, अच्छा, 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 दूसरी बात एक और चीज़ बताओ में आपको, जो एक्ट पास हुआ है, एक्छी कर, दोहाजार तेरा का, जिसमें एक्प तो अपने पास रख लीए और कुछ लोकल गवर्मिनट को दे दीए जिस से जो functions directly अवाम को फाइदा नहीं पुचाते है वो हमारी तरफ है और जो फाइदा पुचाने वाले जो functions हैं वो mensPal functions कहलाते हैं ये mensPal government के पास ही होने चाहिए है कराची menspal corporation, लिकिन कराची मुंसिपल कॉर्परेशन उसके पास ये फंक्शन्स होते हैं, मुंसिपल फंक्शन्स कहलाते हैं, ये मुंसिपल फंक्शन्स गुर्मेंट के पास नहीं होते हैं, उनको अख्तियार नहीं होता है दुनिया भर में भी, और यहां भी आप वालेशन एक तो आइन की कर रह हो वो कैसे एक्ट कहता है compulsory functions ठीक है ये मैं एक्ट की बात कर रहा हूँ एक्ट पढ़ के सुना रहा हूँ functions to be performed by the metropolitan corporation exclusively ये मेरा काख़ नहीं है ये government of sin का काख़ है ये people's party का काख़ है इस काख़ से ये इस तरह किराची के लोगों को मैं बताना चाहरा हूँ के मैंने वोट दे लिया ये तो मैंने आपको एलेक्ट कर दिया नहीं ऐसा नहीं है कराची के अवाम बाशहू हूँ रहा है पढ़ लिखें जानते हैं ये मैं कोई दो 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 की बात नहीं कर रहा है कराची के अवाम की बात कर रहा हूँ ठीक है कराची के अवाम सब जानते है प्लैनिंग अब यह जानते हैं कि गज़ कूपी पॉपी पार्टी ने किया वे है सुनें फंक्शन्स टो बी पॉर्फॉर्म बाइ पुलिन कॉर्परेशन एक्स्क्लूसिवली पहला function क्या है planning development and maintenance of inter-district roads, bridges, street lights and strong water drain ये सारे function government of sin कर रही है, ये किस हैसियत में कर रही है, illegal है ये, करी नहीं सकते हैं अगर ये कर रही है तो आपने कोर्ट पे चैलेंज किया, आप दस अरब क्या पैकेज कराची को दे रहे हो, आप कैसे एक्जिक्यूट करा रहे हो, आप करा ही नहीं सकते हैं, illegal है ये, ये functions आपके act के मताबिक, municipal corporations के हैं तो ये आप कैसे लेंगे, ये तो बात होगी ना, आप आप कहने कि ये कर लिया उन्होंने, अगर आट साल में इन्होंने कुछ परफॉर्म किया होता, तो कराची की शकल ये नहीं होती, सड़कें बनीवी होती ही, बारिश के पानी ऐसे खड़ा नहीं होता, कच्रा होता ही नहीं, आज बाहर नदर आ रहे हैं कच्रे की, आपको भी पता है, मैं जिस मुश्किल से यहां तक पहुंचा हूँ, वो मैं जानता हूँ, ठीक है, तो ये सारा बिगाड आट सालों में है ना, बिरोक्रेटिक वे में आपने इस कराची शहर को चलाया, ठीकर आप कराची के मैं तो सर्वी वेसी मक्तर भाई पूशे चा रहा हूँ, किस तरह मुतमें करेंगे, कि ये टेक्रिकरली पढ़े, आइन पढ़े, आइन पढ़े, आपको सड़क बाना नहीं नहीं जा रही, आपको गड़ा साफ करने के लिए कच्चाने गड़ा नहीं करी आ रहा, आइन हु रहेंगे, फिर वोई सड़कों पर आएंगे, शहर बन कराएंगे, या अदालतों में जाएंगे, और छे माच, आठ वाट साल गुदर गए, इनकी हुकूमत को साल बर रहे गए, लोग कैसे मुतमें होगे? कराची की अवाम, वैसे मैंने कहा, बाशओर है, ये पहली दफ़ हैं, जो माजी में इस शहर के लिए मुक्तलिफ गवर्मन्न ने किया है, वो भी कराची के अवाम को पता है, अगर इस शहर को किसी ने दिया है, कुछ फंड्स, तो वो मुशरफ साब की गवर्मन्न में मिला है, ठीक है, उससे ना पहले मिला है, ये आप जानते हो, ये आप अन फंड्स को सही तरह यूटिलाइस करते हैं, कराची के हम लोग है, हमें पता है, प्रियोटी क्या है, कराची में क्या क्या होना चाहिए, किस अगर मैं और प्रियोटी में इस वक सबसे बड़ा मस्दा, वसी मखसर हो कि आप पेश आ रहा है, कचरा तो सभी कहते हैं, आट लॉग आट सालों का कच्रा नहीं उठाओगे, तो कैसे क्लेर होगा कराची, नहीं हो सकता, रोज जनरेट कर रहा है, जब तक आप टूती पूती आट सालों की सड़कें नहीं ठीक करोगे, कैसे मोटरिबल होंगी सड़कें, तो आप यह कैसे लेंगे, आप ये मेरे पास न टाइवे हो गया? इस मुलक में काम इसी तरह होता है ये तो मैं पीछे परड़ पर के करा रहा हूं ठीके? मदस्वें अबीत- क्या इंसे ले पाया है? Ze भी इन्से ले पाया? कुछ भी नहीं उच्व जो हम कर सकते घे हमने हेंडेड डेस का जो प्लैन दिया है उसमें हमने जिस तरह से भी डििस्ट्रिक'd ने डिस्ट्रिक्ट ने जो भी पैसे रोके हैं जो के खलत इस्तमाल होते थे पेट्रोल की मद बें, कमिशिन्स की मद बें वो रोक के हमने अवام को बताने के लिए कि उनकी प्राइरटी के जो जगाएं हैं, यूसी जए हैं, उनको रूटीन का जो बज़े हैं तो है तन्खा देते हैं देट सौल मगर अब देखें अब मामला सर्वाइवल का है अब रूटीन की डिवलिपमेंट नहीं हो रही है नहीं चाहिए आपको वार फुटिंग पे कराची के मसायल हल करने हैं इंफरास्ट्रक्चर सिविलिज का आपक इसको दिये वे तकरीबन कोई दो हफ़ते हो चुके हैं कितने पैसे मांगए आपने हैं वो मुक्तलिफ हेड्स में हमने चीज़ें उनसे मांगी है वो जैसे ही अप्रूब होती है इंशालला मैं आपके थरू उनका शुक्रिया भी अदा करूंगा और आपको लगा के मुरा आपके आपके तरह दो हैं ना कोई रिष्टे वाली बात है ना कोई स्यासत वाली बात है कराची के एशुज हैं उनके कैप में भी फैदर लगेगा अगा कराची हा काम हो जाएगा आप चार पाँच बताएंगे जिसमें आपने आग आगए कार गारा तप्रेक के बात लिए हमने उन से लेकि सबसे बड़ा तो मतलए यह सीम भाई की जो आपकी सड़कों का हाल हमें दो घंटे में तो मैंकल यह अपने मेंट्रोपॉल से लेकर हसन स्कौाइर पहुंचा हूँ इसका क्या होगा है लोग तो यही कहेंगे जी शेर का यहाल ट्राफिक का हाल सड़को लोग जानते हैं कि पिछले आठ सालों में किस ने बिगार किया आज अगर जो पावर्स नहीं दे रहा अलेक्टिड गवर्मेंट को वो किसी गलती है कराची की अवाम बाशओर हैं सब जानते हैं ऐसी बात नहीं है जो आपने हफ़ते दो हफ़ते पहले जो चीफ मिनिस्ट है कि हमारी सीरियस मीटिंग हुई हैं काफी इशूस पे दो दफा मैं मिल चुका हूँ सीम साब से और जाम खान शोरो साब से जो बल्दिया के वजीर हैं उन्होंने भी अगरी कि हम दोनों ने डिसाइट किया हमारी ड्यूटी सीम साब ने लगाई थी दोनों की कि अपना का काफ बना लो वो काफ मेरे सामने लाना मैं अप्रूफ कर दूँ हमने बना लिया है विद अप्रूवल अफ लोकल गर्मेंट मिनिस्टर अब उनके पास पढ़ा है अगर वो अप्रूफ करते हैं तो ये काम तेजी से आपको होतावा नजर आएगा मुझे ब्रेक की दर जान कि वसीम अख्तर भाई के लहजे में बियान में वो इत्माद नजर नहीं आ रहा कि जिसकरी वो समझ रहे कि ये सबकुछ उने मिला इस पर बुक्तू करेंगे हम एक ब्रेक के बाद हमाने साथ नहींगा प्रेटिफोन नियूज में मुझाहिर बिली एक बार फिर खुशाम देट कहता है किनाची जैसे पहाड बलके हमालिया पहाड से भी जैसे बड़े मसाइल पर एक इस तरह मुम्किन है के एक नशिस में वसीम अक्तर भाई से गुफ्तू कि जाए हमें इसलिए एक दोरी आता है कि वो जो मैंने मुशरफ का खिर किया पुलिटिकल भी आपका पूरी सपोर्ट थी और उस वक्त गालिबन जो बड़े जो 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 लोग क्रेल वे हुआ और स्टील मेल हुआ और पेनसी हुआ और पोर्ट कासिम हुआ सुना वो जो उसक बारा तेरा अरॉप्रिया और आपके खाल में वो फैडल गॉर्मन्ट या प्राविर्शन गॉर्मन्ट ने का कि चले भाई वसी मखसर भाई ये लिए आप के ते ना मेयर दे दो मेयर दे दीआ है कौंसल दे दो कौनसल दे दो टाना वेत दे दी आप आपको अब कहते जी करो काम तो वो क्या सुरत नहीं जिगड़ा जिरदारी साहब जिगड़ा इस काम के लिए तो आपको चले जाना चाहिए बैट जाना चाहिए अना का मसला नहीं बनाना चाहिए मैं तो ना का मसला बनाया है मैं तो सारी जमातों के पास गया हूँ अच्छा खुद चल के गया हूँ नवाज शरीफ तो दे सकते हैं ना माशाला किस तरी के बाट रहे हैं किस तरह दे हैं मैंने आपके थूरू मीडिया के थूरू नवाज शरीफ साब से भी रिक्वेस्ट की है और चीफ निस्टर साब से भी रिक्वेस्ट की है बिलावल साहब से नाम लेके रिक्वेस्ट की है, आसिफ साहब से नाम लेके रिक्वेस्ट की है, शेबाज शरीफ साहब से रिक्वेस्ट की है, और क्या करूँ, रिक्वेस्ट कर सकता हूँ सिर्फ, कराची बतकिस्मत ही है, कराची देता तो सब को है, कराची के पैसर पैसर باتوں سے جو کہہ رہا ہے وہ میرے خیال میں احمد کو بھی جنت میں رہتا ہے. کراچی سے ہی آپ کا بجٹ بنتا ہے اسلام آباد کا. اچھا. کراچی کے ہی پینسٹ پرسن جو ریوینیو جاتا ہے اس سے بجٹ بنتا ہے. وہ ہی ڈسٹریبورتے ہیں ان ایف سی آوارڈ میں. اچھا. سارے صوبے ما شاء اللہ بنتے ہیں. بنیں. اچھی بات ہے. پنجاب ترقی کر رہا ہے. کرے اور بھی. مگر کچھ نظر کرم اس طرف بھی ڈالیں. اچھا ایک اور بات. آپ جب یہ کہتے ہیں کہ آئیں یہ دے رہا ہے تو یہ جو پروونشل گورنمنٹ نہیں دے رہی تو اس کے اس میں ڈسکرمنیشن کراچی اور حیدر آباد کے بارے میں جہاں آپ کا ہے لڑکانہ نواب شاہ جاکوباد دیگر جہاں اور جگہ آپ نے سندھ میں کیا ان کی جو گورنمنٹس ہیں ان کے ساتھ بھی وہی سلوک ہو رہا ہے جو آپ کے کیا. آہ بلکل وہی ہو رہا ہے. اچھا. آہ ان کے پاس ہی کیوں ان کے ساتھ پر یہ نہیں پھر کیوں نہیں پھر آپ کیسے کہیں گے ان کے جو آہ آہ آٹھ سالوں میں لڑکانہ کا حال دیکھ لیں آپ they are not interested. گورنمنٹ انٹرسٹڈ ہے ہی نہیں چاہے وہ کراچی ہو چاہے وہ لڑکانہ ہو. اگر ایسا ہوتا تو کراچی نہیں بناوا ہوتا باقی سوبے کے جو ڈسٹرکس ہیں وہ بنے ہوئے ہوتے ہیں. آپ چلے جائیں شکارپور چلے جائیں نوابشا چلے جائیں سکھر چلے جائیں آپ حال دیکھ لیں کراچی سے برا حال ہے ان کا. تو ownership ہی نہیں ہے چاہی نہیں رہے will ہی نہیں ہے. تو اس میں میرا قصور تو نہیں ہے. میں تو چاہ رہا ہوں کہ میرا ذمہ داری اگر عوام نے کراچی کی لگائی ہے وہ ڈال کے میر بنایا ہے. تو میں تو چاہوں گا کراچی ڈیولپ ہو. جس کی ہیدر آباد پہ لگی وہ چاہے گا ہیدر آباد. کسی کی سکھر کی لگی ہے تو وہ سکھر کو ڈیولپ کرے گا. مگر پچھلے آٹھ سالوں میں جو ہم دیکھتے چلے آ رہے ہیں آج تک اس میں گورنمنٹ کی کہیں بھی مجھے will نظر ہی نہیں آ رہی. کہ سندھ گورنمنٹ دونوں کو کہتے ہیں. سندھ گورنمنٹ کو کہہ رہا ہوں میں. directly involved with سندھ گورنمنٹ. میں اپنا جو معاملہ بتا رہا ہوں آپ کو کراچی سے related وہ ہیں اختیارات. اختیارات وہ فنکشنز جو پھر سے میں repeat کر رہا ہوں وہ فنکشنز جو لوگوں سے pertain کرتے ہیں. لوگوں کی فلا کے لیے ہیں. وہ سارے فنکشنز گورنمنٹ آف سندھ نے اپنے پاس رکھ لیا ہے. سڑکیں بنانا. ساری چیز ہیں. گٹر صاف بنانا. سی وریج. پانی. سب سب اپنے پاس ہے. municipal services جو دیتے ہیں وہ municipal آہ آہ کی ایم سی کی ذمہ داری ہے. لیکن ایک بہت کہا یہ جاتا ہے کہ آپ انہوں نے گوست ملازم رکھ لیے. ایم کی ایم کے ور کرتے. دفتر نہیں آتے تھے. کام نہیں کرتے. یہ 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 جواب نہیں ہے اس کا نا. یہ یہ. نہیں میں کہہ رہا کہ ہم سہترہ آزار اگر یہ کہتے ہیں تو کیا یہ خود وہ ادارے محکمے رکھ کے کام کرا رہے ہیں. نہیں کرا رہے نا. اگر کرا تے تو پورا سندھ ریبلپ ہو چکا ہوتا. ان پہ بیٹ گورننس کا دھبا نہیں ہوتا. ایسا ہی ہے نا. ٹھیک ہے. تو نہیں کرا رہے نا. پورے سندھ کی میں کیس لڑ لیتا ہوں. اگر کراچی کو چھوڑ دیں پورے سندھ میں ہی یہ حال ہے. دیکھیں پھر میں پھر یہ پوچھنے کا کرتا ہوں نا. کہ ایک بے اختیار میر یہ کب تک یہ باتیں کرتے رہے گا جو اس وقت آپ کہہ رہے ہیں. مجھے دوسرا اپشن نہ آپ سڑکوں پہ جائیں گے نہ آپ کوٹ جائیں گے. وہ میرا اپشن ہے نا. وہ تو میں دیکھوں گا اس کو. اچھا. ٹھیک ہے. یہ عوام دیکھ رہی ہے نا. وہ تو جو میرے پاس. کب تک دیکھے ہو. میرے پاس جو اپشن ہیں وہ تو میں اس کو میری پارٹی دیکھے گی. کہ اب ہمیں کیا کرنا ہے. نہیں آپ کہا ٹھیک میں نے اب آپ پارٹی کے رابطہ کمیٹی کے رکن. یعنی وہ والی معاملہ نہیں کہ یہ شہر کا معاملہ ہے. بالکل شہر کا معاملہ ہے. یہ جب اس میں جماعت اسلامی ہو پیپس پارٹی ہو. یہ ساری میرے ساتھ ہیں. یہ سارے میرے ساتھ ہیں. اچھا. ساری جماعتیں میرے ساتھ ہیں اس پوائنٹ پہ. ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے ہم کچھ عرصہ دیکھنے کے بعد ہم کوٹ جالے جائیں. اوکی. ٹھیک ہے. ہم جس کوٹ نے یہ الیکشن کرائے ہیں. جس کوٹ نے سو موٹو لیا اور الیکشن کرائے ہیں. ہم اسی کوٹ کے پر جائیں. یعنی اب آپ کو دو آپشن. کہ آپ ہمیں اختیارات بھی دلوائیں. تاکہ ہم عوام کو ڈیلیور کر سیں. دو ہفتے پہلے آپ نے مراد علی شاہ صاحب کو ایک ہینڈ آور پیپر کر دیا ہے کہ ہمیں اتنے روپے ان پروجیس کے لیے دے دو. جنوری تک اور انصار کریں گے. ونہا فروری میں وسیم اختربائی پارٹی دیگر پارٹیوں گروپوں کو لے کر یا تو کوٹ پہ جائیں گے یا سڑک پر جائیں گے. بالکل. دو راستے. میرے پاس اپشن کوٹ کا ہی ہے. اور اگر. نہیں ہوتی تیسرا اپشن ہے. دوسرا اپشن. پہلا. تیسرا اپشن یہ کہ نہیں جی اچھے بھی چھوڑ دیئے. نہیں. کپتے یہ کہتے رہیں گے کہ وسیم اختربائی جی. نہیں ایسا نہیں ہے. ہم اگر اس وقت بھی کچھ نہیں ہوتا ہے. تو ہمارا اپشن عوام کے پاس جانے کا ہے. ہم عوام کے پاس جا سکتے ہیں. ہم دھر نہ دے سکتے ہیں. اور یہ ہم کا مطلب ہے ساری سیاسی جمعتیں. اچھا. اختیارات کے لیے. کیونکہ کسی کو اختیارات نہیں ملے. پیپلز پارٹی کو چھوڑ کے. کیونکہ وہ تو کافی میمبرز سے میں رابطے میں ہوں. وہ بھی یہی کمپلین کرتے ہیں کہ کیا فائدہ الیکشن کرانے کا. یہ پیپلز پارٹی کی رات کر رہا ہوں. اچھا. میں یہ والی کیوں نہیں ہوتی کہ جو ساری جو اب دوام جو شہروں کی ڈیولپمنٹ آج کا ہم بڑے سی پیک سے ہم نے امیدیں لگا رکھی ہیں. اور چینی آ رہے ہیں. کچھ لوگ خیر مزاق بھی کہنے لگے. اب ہمارا کچھ رہ بھی جو ہے چینی آ کر اٹھایا کریں گے. یعنی لطیفہ بن رہا ہے. لیکن یہ کیا وجہ ہے کہ مقصر بھائی نے کہ جب وہ اگر مغرب کا روٹ ہو یا مشرق کا روٹ اور شاید کراچی میں کچھ آگے بن رہا ہے. کیا سی پیک کے تحت بھی کراچی بڑھ جائے سے بڑے شہر کو کچھ نہیں ملے گا. کچھ اس حصول میں آپ آگے بڑھے. سی پیک میں میرے خیال میں ان کے کافی افرٹس ہیں اپنا مراد علی شاہ صاحب کے کہ سرکر ریلوے کو سی پیک میں ڈال دیا جائے. ٹھیک ہے. اور امید نظر آ رہی ہے کہ یہ اس میں چلا جائے گا. اور سرکر ریلوے جو ہے وہ فعل ہو جائے گا ہمارے ہاں. ٹھیک ہے. تو یہ ایک اچھا پروژیکٹ ہے. سی پیک سے اگر اگر. بلکہ میں تو چاہوں گا نواز شریف صاحب سے ریکویشٹ کروں گا سی پیک میں کراچی کے لیے اور بھی بڑے بڑے پروژیکٹ. کچھرہ بھی ڈال دیں سی پیک میں. سب ڈال دیں. کیونکہ جو آہ شہر کا فائدہ ہوگا میں تو اس میں انٹرسٹڈ ہوں. اچھے یہ تو آپ آہ دکھا رہے ہیں فون کالیں کہ لوگوں کی آنے لگی ہے کہ ہمارے با وقت ہے کہ ہم ایک دو سوال ہے. بریک کے بعد. ایک دو وقت نہیں ہے ہمارے پاس. بریک کے بعد. فون نے ایک دو کالیں دے دیں نا لیکن درہ ٹھیک ہے. وہ ہی نہیں کہو کہ ان کی رابطہ کمیٹی کے لوگوں کی کال آ رہی ہے صرف وہ. ہمارے ساتھ رہیے گا چلتے ہیں ایک بریک کے بعد اور کوشش کریں گے تین چار کالوں کے ذریعے لوگ کیا کہہ رہے ہیں اس حوالے سے آہ یا پوچھنا چاہتے ہیں. مسائل پہاڑ جیسے ہیں ایک میں کس طرح سوک سمیٹی جائے. میتے ہیں بریک کے بعد. ٹرنٹی فور نیوز میں مجاہر بن لی آپ کو خوش آمدیت کہتا ہے. میرے کراچی محترم وسیم اختر صاحب میرے سامنے ہیں. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب کراچی کا جو کراچی اتنا پیسہ دیتا ہے کہ اس سے اسلاحباد کا بجٹ بن رہا تھا. اور بیشتر ان کو اس بات کی امید کمی نظر آ رہی ہے کہ سندھ گورنمنٹ سے کچھ ملے. کہتے ہیں وہ نہ کوٹ جائیں گے. سڑکو پہ جائیں گے. میں دیکھیں لوگوں کی بھی کچھ کالیں سننے سے چاہوں گا. یہ جو پیسہ تو فیڈل گورنمنٹ یا پرومنشل منسٹر کو ملنا ہے. کیا اٹھارویں ترمیم کے بعد یہ ضروری تھا کہ پرومنشل آہ منسٹر ہو بلدیات کا لوکل باڈیز کا کیونکہ جو کچھ آنا ہے تھرو اس منسٹری کے آنا ہے نا. پیسہ تو آ رہا ہے پرومنشل آہ لے اوٹ کے بعد. آہ دیکھیں جب آہ جو محک میں ڈیوالو ہوئے ہیں آہ ان پہ ان پہ آہ لوکل گورنمنٹ کا اثر نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک. ٹھیک ہے. مگر افسوس کے وہ ڈیوالو کی جگہ انہیں نے پھر فرنٹرلائز کر لیے ہیں. ٹھیک. جو ڈیوالو آہ نہیں ہونے ہیں وہ لوکل گورنمنٹ کا منسٹر دیکھ سکتا ہے. ہیلتھ کے کچھ سندھ کے چیزیں ہیں. آہ ریلیٹیڈ ٹو لوگل گورنمنٹ وہ بڑے ہاسپٹلز ہیں دوسرے آہ دوسری ڈسٹرکس میں. وہ دیکھ سکتا ہے اسی طرح ایجوکیشن ہے وہ دیکھ سکتا ہے. مگر جہاں تک منسپل سرویسز کا تعلق ہے جس سے ڈیریکٹلی آہ آہ انوالو ہوتی ہے کی ایم سی آہ کراچی. اس کو نوٹائیڈک میں نہیں چاہیے اس میں بیچ کی رکاوٹی نہیں ہوئی. وہی نہیں چاہیے. جب ہی تو یہ پرابلمز آ رہے ہیں. جب ہی تو کچھرا نظر آ رہا ہے. جنہیں اگر آپ کا ڈیریکٹ آہ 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 چیف منسٹر سے تعلق ہو تو پھر آپ کو یہ مسائل مشکل میں نہ آئے. ان ان کے تحت نہ اوزہ نہ پڑے سکیٹی पालिसी अगर ये नहीं है कि खहीं रोका जाए तो बहुत अच्छी बात है कराची डेवल अप होगा तो कराची सिंध का बड़ा शहर है सिंध डेवल अप होगा ये भी इस बात कर रहे थे कि पच्पन करोड़ों पे आथा लाड़काना वाला उन तक भी नहीं पहुचा ना शावा को मिला ना इसको मिला तो ये किराची को नहीं पहुचा तो क्या आप देख ले ना डेवलिप्मेंट हो का रही है पूरे डिस्ट्रिक्ट में पूरे सुबे में देख ले ना पंजाब में पंजाब में सुर्ट्याल है कि आपके सामने एक और वी सवाल दो जी मैं वो एक अलक लोगों ने बेस सवाल उठाया था कि जी अगर सुबाई हुकमत किसी और की होगी ब्लोकल बार्डिर की होगी तो वैसी कंप्रेटेशन और एक कॉल सुन लेता हूं देखे है यह इनकी मुनाफ़कत है यह जो आज बुराद अली शाह साथ जो है आप इनके वालग का दोर देखे उसनों ने अपने दोर में भी हैंकियों के साथ जो जात्री की थी वो भी पूरा किराची जानता है चले हम शाह साथ को तो देखे ले महरूम हों गए लेकिन अब आप कराची से बात करें इनका शालती जी बिल्कुल आरे है यह बहुत कम वक्त है प्लीज जी बताएं कहा आप किस देखा पर खास सौर पर आपर अब्रस बता दे यह भास कानूनी आप नंबर और तक्षी अबादी आप घरों में पानी आ रहा है मातर सीविश को कोई इंतजान आप नंबर भैस काल नहीं जी ओके अबादी है चले यह स्पेसिक बात होगे दर एक दूसरी कौल सुन लें तीसरी पर एक आखरी स्वाल मुझे भी करना है जी फरमाईए कहा से एक खास बादर वजी बादर यह तो आगए होगा ना रिकार्ट खाल का देख लेकर सकते हैं म मतय Videец है पते हैं twa दो बुरड अगो थे इस दो हे पनी जाती है पानी पानी को तरसी गली कष़िने का रिकाद जर्ब हूँ आप नवा है सब्सक्राइब के बड़ा घरक होगे हमें इंकेम का वो दोर याद आता है जब मुस्तवा कमाल नाजिम सा तो उसमें च्राइब को पारिस बना दिया था चीक एक आखरी और कौर सुन ले क्योंकि एक मेरा आखरी सवाल भी रहता है जी ओके एक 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 मेरा खान में जित्ती भी कॉलें आएंगी कोई बहस का लोनी में बतायाएगा तो यह नहीं हो सकता कि कोई मैं देख रहा हूँ कि मुहिमा आपने कोशिश तो किया है किराची बहुत बड़ा शहर है कुछ चालिह हजार तन कच्छा पड़ावाएं सब को हर तर पाजरों को सनतकारों को और लोगों को लेका चलें छोड़े हुकूमत लोगों को जनरेट कर सकते हैं वसीम भाई देखें लोग साथ हैं एंजियो साथ है यूथ साथ है बिजस कम्मूनिटी भी साथ है मगर इस साथ से जो पहाड हैं कचले के वो नहीं हट सकते उसके लिए उक्विप्पंट चाहिए तस अरब चाहिए पंदर आरब चाहिए पैसा दो चाहिए बहुत फाइर ब्रिगेड के पास फाइर टेंडर्स नहीं है सनाकर्स नहीं है जहां दो जगाओं पर खुदाना खास्ता एक साथ आग लग जाएगी आग नहीं बुझा सकेंगे तो ये मे आप किसे आप तक बात ऐसे कर देंगे दो एक महीन अबाद भी पर आप यही बात कर रहा हूंगे यहां पहुद कर रहे हैं कोशिश कर रहे हैं साब से भी रिक्वेस्ट करने की कोशिश फैडल गर्मन से भी कि जा रही है कुछ नहीं बन पना तो जाहिर है फिर कोट में जा समझते हैं कि किस हد تک मुझे तो आप मजोई तो पर जो कुफ्तु को रही है उस में तो यह लग रहा है कि मायूसी घालिब है आप पर और आप समझते हैं कि सिंद गॉर्मनेट से आपको नहीं कुछ इस तरह मिले हैं सी बात नहीं है, मायूस नहीं हूं. काम कर रहे हैं, जतने इख्तियारات मौजूद हैं, उसमें रहते वे जो मैक्शिमम कर सकते हैं, वो कर रहे हैं. कोई कम्प्लेंट सेंटर आपको काम कर रहा है, जैसे अभी भैस कालों आपकर वाटर बोर्ड का में यह नहीं है मेरे पास यह वाटर बोर्ड सीवरिज का काम है सीवरिज भी गौर्णिड अपस रखा हुआ है जो मिनस्पल फंक्शन्स हैं वो सारे इन्हों ने अपने पास रखेंगे और डिलिवर नहीं कर रहे हैं अब मैं क्या कहूं कि वसी मगत मगतर भाई के दाथ आज तो मैंने सूरियों में यहां पर आए और अब इनके साथ सड़कों पे जाकर देखंगो और वहां जाकर एक हम कचेरी लगाएंगे मेरे खाल में वसी मगतर भाई आपकी आमद का शुक्रिया मैं जाए तो इजादर दीजिए